लो गाइस वेलकम बैक टू फ्रीक्स और आज मैं आपको दुनिया की पांच ऐसी वेबसाइट्स के बारे मैं बताने वाला हूँ जिन वेबसाइट्स पे आप अपनी फोटो अपनोड करके पैसे कमा सकते हो सेम जैसे हम यूटूब से कमाते हैं अपनी वीडियोज अपनोड करके तो अगर आपको फोटो खींचने का शौक है और आप कुछ ऐसी यूनिक फोटो की क्लिक करते हो जो बहुत कम लोगों ने देखी हो या आप ऐसे ऐसे प्लेशिस पे विजिट करते हो जो यूनिक प्लेशिस हैं और जो वहां की फोटो हैं वो बहुत ही अलग रहती हैं तो आप इन पांच वेबसाइट पे अपनी फोटो अपनोड करके पैसे कमा सकते हो तो ये वेबसाइट आपको आट रुपे से लेके 8,000 रुपीस तक पर फोटो दे सकती है डिपेंड की आपकी फोटो में कितनी यूनिकनेस है और कितनी लोगों को पसंद आती है तो इन वेबसाइट पे आप अपना अकाउंट बनाके साइन अप करके पैसे कमा सकते हो और जो भी आपकी फोटो उससे लोयल्टी आएगी या इनकम होईगी ये कमपनी आपके अकाउंट में आपको पैसे देगी और ये इंटरनेशनल वेबसाइट है तो फोटो का कोई चांस नहीं रहता अगर आपकी फोटो अच्छी हुई तो ये कमपनियां जरूर आपको पैसे देगी तो प्रोसेस बहुत ही सिंपल है अकाउंट आपको क्रियेट करना है इन वेबसाइट पे और जब आपका अकाउंट वेरिफाई हो जाएगा इस पे इन पांचों वेबसाइट पे तो कमपनी आपको टाइम देगी कि आप अपने फोटो अप्लोड करें किछ-कुछ वेबसाइट ऐसी हैं जिन पे कुछ लिमिट है कि आप हफ़ते में 10 फोटो अप्लोड कर सकते हैं और बाकी 3 ये 4 जो वेबसाइट हैं इन पे आप कितने ही फोटो अप्लोड करके उनको अपनी मोनेटराइजिशन के लिए ओन कर सकते हो तो जैसी आप फोटो अप्लोड करोगे तो कंपनी क्या करेगी कि जो भी आपने फोटो अप्लोड किया है सबसे पहले उसका कंटेंट देखेगी कि वो फोटो यूनीक है अगर वो फोटो यूनीक हुई तो company आपको approve कर देगी उन photos को live करने के लिए और जो भी उनसे income आएगी company आपको देदेगी तो उन 5 websites के नाम मैं आपको बता रहा हूँ तो आप इन website पे विजिट करके अपना account create कर सकते हो और अच्छे पैसे कमा सकते हो अगर आप photography को serious लेते हो तो तो सबसे पहले जो website आती है हुआ है shutterstock.com दूसरी website है जो stocksy.com मैं सारे नीचे link में डिस्क्रिप्शन डाल दूँआ और बता है आप इस screen पे देखना लिखा भी आएगा तो दूसरी website जो मने बताई थी stocksy.com है तीसरी जो website है वो है gittimages.com ये एक international website है gittimages इस पे बहुत ही traffic रहता है तो आप इसी से लगा सकते हो कि कि इस website पे कितना traffic है तो आपकी photos पे कितनी uniqueness जी होगी जो चोथी company है वो है istockphotos.com वो gittimages की एक sub company है और जो istockphoto.com है इसका head office या जो एक branch office हमारे इंडिया में भी है Mumbai में इसका एक office है तो istockphoto.com जो थी company हुई जो पांच में website है kristalk.com ये Canada की company है यही वो website है जिस पे खाली आप अफ़ते में 10 photos ही upload कर सकते हो तो अगर आपकी photos में uniqueness है तो आप उन 10 photos को इस website पे upload करें तो company आपको loyalty भी देती है और company इसकी photos को खरीद लेता है तो company आपको पैसे भी दे सकती है तो आप इस website पे विजट करके अपनी photos upload कर सकते हो और अच्छी income कमा सकते हो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो give it a thumbs up और मेरे चैनल को subscribe जुरूर करें Thank you so much